दोस्तों, हर साल जब भी एडमिशन का टाइम आता है, मतलब कि अप्रैल, मई, जून, ये जो टाइम है, यहाँ पर आप बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के बहुत ही लुभावने से एडवर्टीजमेंट्स देखते हैं। university बोलती है हमारे पास इतनी प्लेसमेंट्स हैं, इतनी अच्छी अच्छी कंपनीज हैं, हम प्लेसमेंट्स देंगे, हम फीस में रिलैक्सेशन देंगे, हम प्लेसमेंट्स के साथ साथ में स्कॉलरशिप देंगे। ऐसे बहुत सारे ऑफर्स आपको देखने को मिलते हैं। university के कैंपस में जहां पर आप जाके रहते हैं, उन university का जो हॉस्टल होता है, जो मेस होता है, उसको भी देखना चाहिए जो स्टूडेंट्स बाहर से आके एडमिशन लेते हैं। हमने जो DESH BHAGAT UNIVERSITIES पर पिछली वीडियोस बनाई थी, रिव्यू किया university के, हमने अप्रूवल्स के बारे में बताया, वहीं पर बहुत सारे कमेंट्स और Whatsapp पर हमारे पास बहुत सारे कमेंट्स लोगों ने भेजे कि आप कोर्सेज के बारे में बताएं, कौन-कौन से कोर्सेज university करवाती है। university हालांकि बहुत सारे कोर्सेज करवाती है, पर मैं आपको बता दूं कि university को जितने अप्रूवल्स हैं उसके अनुसार ही कोई university कोर्स करवा सकती है, बट बहुत सारे कोर्सेज ऐसे भी होते हैं जिसके लिए अप्रूवल की जरूरत नहीं होती। तो कौन-कौन से कोर्सेज करवा सकती है DESH BHAGAT UNIVERSITY, जो कि पंजाब में स्थित है, उसके बारे में बताएंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं चंडीगढ़ में university स्थित है, चंडीगढ़ नहीं है ये एग्जैक्टली, ये चंडीगढ़ से थोड़ा आगे है university, पर आप university इजीली अप्रोच कर सकते हैं, इतनी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ज्यादा कुछ जानने के लिए कि ये university कौन-कौन से कोर्सेज करवाती है DESH BHAGAT UNIVERSITY, दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है University India। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों, हालांकि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हिंदुस्तान में चलती हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज में आप एडमिशन ले सकते हैं। टोटल 1026 यूनिवर्सिटीज अभी तक जनवरी तक जो डाटा आया उसमें थी हमारे हिंदुस्तान में जो चल रही थी, जिनको यूजीसी रेगुलेट करता है। मैं हमेशा बोलता हूं जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं यूजीसी पर मेंशन है, अपडेट है, उन यूनिवर्सिटीज में आप एडमिशन ले सकते हैं। हालांकि फेक यूनिवर्सिटीज की भी लिस्ट डाली हुई है यूजीसी ने, अगर कोई university आपको फेक लगती है वहां जाके आप उसको चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं DESH BHAGAT UNIVERSITY के पास कोर्सेज कौन-कौन से हैं। इसमें जो मेजरली जो स्टूडेंट्स हमसे सवाल पूछते हैं कि सर हमने यहाँ से एलएलबी में या फिर डी फार्मेसी में या फिर बीएड में एडमिशन लिया, बट हमारे एग्जाम्स टाइम से नहीं हो रहे हैं, वो एक सेकेंडरी चीज़ है। आप जाके university के स्टाफ से जाके मिलिए या जो भी university के रिस्पॉन्सिबल पर्सन हैं आप जाके उनसे मिलेंगे तो आपके शायद जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो सकती है। अब हम बात करते हैं कोर्सेज कौन-कौन से हैं। कोर्सेज हैं एग्रीकल्चर, मतलब university एग्रीकल्चरल कोर्सेज करवाती है। बीएससी एग्रीकल्चर आप करना चाहते हो, मतलब कि बैचलर एंड मास्टर्स एग्रीकल्चर में अगर एडमिशन लेना चाहते हो, university एडमिशन लेती है। साथ में ही अप्लाइड साइंसेज, जितने भी कोर्सेज अप्लाइड साइंसेज के हैं उसमें भी university एडमिशन लेती है। उससे पहले आप एक बात समझिए, जितनी भी यूनिवर्सिटीज यूजीसी रिकॉग्नाइज्ड हैं, सभी यूनिवर्सिटीज के पास सभी सर्टिफिकेट, सभी डिप्लोमा, यूजी सभी कोर्सेज चलाने के लिए, पीजी कोर्सेज चलाने के लिए जिनको स्पेसिफिक किसी काउंसिल की मान्यता की ज़रूरत नहीं है, सभी यूनिवर्सिटीज़ वो सभी कोर्सेज करवाती है। पीएचडी में भी एडमिशन लेती है, पीएचडी के लिए भी कोई स्पेसिफिक अलग से अप्रूवल की ज़रूरत नहीं होती। साथ में university करवाती है बीएमएस, बीएमएस में एडमिशन लेना चाहते हो तो ले सकते हो, बट वही क्योंकि आपको यहाँ पर बीएमएस करने के लिए और डेंटिस्ट्री करने के लिए मतलब बीडीएस करने के लिए प्रैक्टिकल होना बहुत ज़रूरी है। प्रैक्टिकल आपको एक्सपोजर नहीं मिलेगा तो वो किसी काम का नहीं, प्रॉब्लम हो सकती है। साथ में ही बिजनेस मैनेजमेंट मतलब कि बीबीए एमबीए आप करना चाहते हो, मैनेजमेंट के कोर्सेज इस university से आप कर सकते हो, university करवाती है। साथ में ही कंप्यूटर साइंस एंड एप्लीकेशंस मतलब कि बीसीए एमसीए आप कर सकते हैं। एमसीए दो साल का या फिर तीन साल का, डिपेंड करता है आप कैसे कर रहे हैं, वो कोर्स भी university से आप कर सकते हैं। डिज़ाइन, बी डिज़ाइन में होता है, आपने सुना होगा, काफ़ी फेमस कोर्स है, वो कोर्स भी university करवाती है। बीएड में university एडमिशन लेती है एजुकेशन में, बीएड में ही काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हमें कमेंट करते हैं, कंप्लेंट करते हैं, बट आपको फिर बोलूँगा आप जाके university के सीनियर जो स्टाफ हैं जाके उनसे मिलिए तो शायद आपको सॉल्यूशन जरूर मिलेगा। साथ में ही university कोर्स करवाती है इंजीनियरिंग में, मतलब कि डिप्लोमा, बीटेक, एमटेक। डिप्लोमा में कोई भी कोर्स करना चाहते हैं, बीटेक करना चाहते हैं या एमटेक करना चाहते हैं, वो कोर्सेज भी ये university करवाती है। किस किस स्ट्रीम में करवाते हैं उसके बारे में जैसे ही प्रॉस्पेक्टस बाईस का हमारे पास आता है हम वीडियो लेकर आएंगे और आपको बताएंगे। और मैं फिर आपको बता दूं कि आप किसी भी university में एडमिशन लेने से पहले बार बार, बहुत बार अपने आप को संतुष्ट कर लें तभी एडमिशन लें। ऐसे ही university की एडवर्टीजमेंट देखकर कहीं पर भी एडमिशन बिल्कुल ना लें। साथ में आता है कि university के पास कोर्स होटल मैनेजमेंट, बीएचएम तो आपने सुना होगा, बैचलर इन होटल मैनेजमेंट, और साथ में ही काफ़ी सारे मास्टर्स में कोर्सेज भी आते हैं। तो university बोलती है कि हम ये कोर्सेज भी करवाते हैं यूजी पीजी कोर्सेज में। लैंग्वेज के काफ़ी कोर्सेज university करवाती है, साथ में ही एलएलबी करवाती है, थ्री इयर्स या फाइव इयर्स। उसमें एडमिशन लेने के लिए बीसीआई का अप्रूवल चेक करना ज़रूरी होता है। जितने भी लोग एडवोकेट बनते हैं, वकील बनते हैं, जैसे ही लॉ कंप्लीट करते हैं अपने बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन कराने के बाद एबी का ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन देना होता है, उसके बाद उनको परमानेंट लाइसेंस मिल जाता है। साथ में ही कोर्स है लाइब्रेरी साइंस और लाइफ साइंस, इसमें भी university एडमिशंस लेती है। साथ में नर्सिंग, बीएससी नर्सिंग या कुछ जो नर्सिंग के कोर्सेज हैं वो भी है university के पास। पैरामेडिकल साइंस, दोस्तों पैरामेडिकल की बहुत लंबी लिस्ट है, बहुत सारे कोर्सेज और जितने भी university पैरामेडिकल में एडमिशन लेती है बहुत लंबी लिस्ट होती है, बहुत सारे कोर्सेज होते हैं, उसमें भी आप जाके देखेंगे तो university कोर्स करवा रही है, एडमिशन लेती है। साथ में ही सोशल साइंसेज मतलब कि बीएसडब्ल्यू, एमएसडब्ल्यू, ये सब university एडमिशन लेती है। पीएचडी में भी अलग-अलग स्ट्रीम्स में, अलग-अलग सब्जेक्ट्स में ये university एडमिशन लेती है। सिर्फ एडमिशन लेने से ही कुछ नहीं होता किसी भी university के, उनको सही से करवाना ज़रूरी है, क्योंकि स्टूडेंट्स का जो फ्यूचर, आपने देखा होगा स्टूडेंट्स बोलते हैं कि मेरे फ्यूचर के साथ खिलवाड़ हुआ या ऐसा हुआ वैसा हुआ। दोस्तों जब तक कि आप खुद डेडिकेटेड नहीं हो, जब तक आप खुद समझदार नहीं हो या खुद ही ज़्यादा डिटरमाइन नहीं हो अपने फ्यूचर के लिए, तब तक किसी को ब्लेम करना सही नहीं है। आप एडमिशन किसी भी university में लेते हैं, पढ़ना आप चाहते नहीं है, क्लास अटेंड करना चाहते नहीं है, और ऐसा ही एक्सपोजर मिलता भी नहीं है काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में, तो आपको देखकर एडमिशन लेना चाहिए। मैं हमेशा बोलता हूं दोस्तों, एजुकेशन बहुत बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। एजुकेशन के बिना आप कुछ नहीं। जितना ज़्यादा हो सके पढ़िए, जितना ज़्यादा हो सके आप नॉलेज लीजिए। विजडम कभी भी आप खरीद नहीं सकते, कोई आपसे छीन नहीं सकता आपकी बुद्धिमानी। ये आपको पढ़ने से ही आएगी, नई नई बातें सीखने से ही आएगी, वरना नहीं आएगी। डेयरिंग आती है जब विजडम आती है। विजडम जब आपके साथ में आएगी, मतलब नॉलेज होगी, तो डेयरिंग मतलब किसी से भी निडरता से बात करना, ये आपके अंदर अपने आप आएगी। बहुत बड़ा एग्जाम्पल है अंबेडकर साहब का, वो एजुकेशन की बदौलत ही वो इतना आगे निकल पाए। और जो लोग हन तिरस्कार करते थे, विषम परिस्थितियों में ही पढ़ना, अपने आप को कुछ बना के दिखाना, ये विषम परिस्थिति में अगर आपने वहाँ पर जूझ ली है अपनी ज़िंदगी से, तो मेरा मानना है ज़िंदगी में कोई आपको हरा नहीं पाएगा। दोस्तों, अच्छा लगा हो आज का वीडियो। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार में शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को अपडेट रख सकें क्या कुछ चल रहा है एजुकेशन की दुनिया में। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोस हम आप तक पहुंचा सकें सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।